18वीं लोकसभा के लिए ओम बिरला को स्पीकर पद के लिए दोबारा चुन लिया गया है, लेकिन डिप्टी स्पीकर पर अब भी संयम कायम है। सत्रहवीं लोकसभा में मोदी सरकार ने डिप्टी स्पीकर का पद खाली रखा था, जबकि सोलहवीं लोकसभा में यह पद एआईएमडीएमके के एम थम्बुरई को मिला था। इस बार बीजेपी ने अब तक डिप्टी स्पीकर के पद को लेकर चुप्पी साध रखी है। नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, लेकिन तीसरा टर्म अपने दम पर नहीं। इस बार नरेंद्र मोदी इस बार मोदी सरकार के बदले एनडीए सरकार है। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि एनडीए की मुख्य सहयोगी पार्टियां TDP और जेडीयू डिप्टी स्पीकर पद की मांग कर सकती हैं, लेकिन Chandrababu naidu की तेलुगु देशम पार्टी ने कहा है कि उसे डिप्टी स्पीकर का पद हासिल करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इस बार बीजेपी ने ओम बिरला का नाम फिर से लोकसभा अध्यक्ष के लिए आगे किया तो विपक्ष से सहमति बनाने की कोशिश की। मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने बीजेपी से कहा कि वह लोकसभा अध्यक्ष के लिए ओम बिरला का समर्थन करेगी, लेकिन इसके बदले में उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को दिया जाए। बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं हुई तो कांग्रेस ने ओम बिरला के खिलाफ लोकसभा अध्यक्ष के लिए केरला से अपने सांसद कोडिकुनिल सुरेश को आगे कर दिया। हालांकि ओम बिरला को ध्वनि मत से अध्यक्ष चुन लिया गया, लेकिन उपाध्यक्ष को लेकर अब भी रहस्य बना हुआ है। अतीत में लोकसभा उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को मिलता रहा है, जैसे मनमोहन सिंह की सरकार में बीजेपी के करिया मुंडे डिप्टी स्पीकर थे। एक निजी अखबार से बात करते हुए TDP के राष्ट्रीय प्रवक्ता काम कोमारेड्डी ने कहा, हमें स्पष्ट कर दिया है कि डिप्टी स्पीकर का पद नहीं चाहिए। बीजेपी ने हमसे इस पद के लिए संपर्क भी नहीं किया है। बीजेपी के साथ हमारी कोई बैठक नहीं हुई है और न ही बीजेपी ने यह पद हमें ऑफर किया है। TDP का यह बयान तब आया जब अटकलें लगाई जा रही थीं कि 2014 में मोदी के पहले कार्यकाल में जिस तरह एआईएमडीएमके को डिप्टी स्पीकर पद दिया गया था, उसी तरह इस बार TDP को दिया जा सकता है। एनडीए के भीतर TDP का रुख को लेकर कहा जा रहा है कि वह सरकार में पदों को लेकर दिलचस्पी कम रख रही है। कहा जा रहा है कि TDP का पूरा ध्यान राज्य के लिए फंड पर है। TDP को मोदी मंत्रिमंडल में एक कैबिनेट मंत्री और एक राज्य मंत्री का पद मिला है। TDP के एक नेता ने कहा कि उसे केंद्र सरकार से विशेष आर्थिक पैकेज चाहिए और उसकी पूरी दिलचस्पी इसी में है। हालांकि जेडीयू ने भी डिप्टी स्पीकर के पद को लेकर कुछ नहीं कहा। जेडीयू के एक नेता ने एक निजी अखबार से बात करते हुए कहा कि बीजेपी ने ऐसा कोई संकेत नहीं दिया है कि वह डिप्टी स्पीकर का पद हमें देगी। हालांकि राज्यसभा में भी उपसभापति का पद जेडीयू के पास ही है। जेडीयू के हरिवंश राज्यसभा के उपसभापति हैं। ऐसे में जेडीयू के पास संसद के दोनों सदनों में उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी मिले, इसकी संभावना कम ही दिखती है। कांग्रेस बुधवार सुबह तक कहती रही कि अगर बीजेपी डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष को देने के लिए तैयार है तो वह लोकसभा अध्यक्ष के लिए अपने उम्मीदवार का नामांकन वापस कर लेगी, लेकिन बीजेपी की तरफ से ऐसा कोई ऑफर नहीं आया। आज़ाद भारत के इतिहास में सत्रहवीं लोकसभा पहली लोकसभा थी जब डिप्टी स्पीकर का पद खाली रहा। संविधान का अनुच्छेद तिरानवे कहता है कि डिप्टी स्पीकर का चयन होना ही चाहिए। सदन के दोनों सदस्यों का चयन स्पीकर और deputy speaker के रूप में होना संविधान के अनुसार अनिवार्य है। संविधान के अनुच्छेद पंचानवे के अनुसार डिप्टी स्पीकर लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उनकी जिम्मेदारियों का निर्वहन करता है।
उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा में इसे लेकर बहस हुई थी, तब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि स्पीकर का पद deputy speaker के पद से बड़ा होता है, ऐसे में उन्हें deputy speaker को संबोधित नहीं करना चाहिए, बल्कि राष्ट्रपति को संबोधित करना चाहिए। लेकिन ये तर्क दिया गया, चूँकि स्पीकर और deputy speaker का चयन सदन के सदस्य करते हैं, इसलिए इस पद की जवाबदेही सदस्यों के प्रति है। इसके साथ तय हुआ था कि अगर स्पीकर इस्तीफा देते हैं तो deputy speaker को संबोधित करेंगे और अगर deputy speaker के इस्तीफे की स्थिति आती है तो वो स्पीकर को संबोधित किया जाएगा। 18वीं लोकसभा के लिए ओम बिरला को स्पीकर पद के लिए दोबारा चुन लिया गया है, लेकिन deputy speaker पर अब भी संयम कायम है। सत्रहवीं लोकसभा में मोदी सरकार ने deputy speaker का पद खाली रखा था, जबकि सोलहवीं लोकसभा में यह पद एआईएमडीएमके के एम थम्बुरई को मिला था। इस बार बीजेपी ने अब तक deputy speaker के पद को लेकर चुप्पी साध रखी है। नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, लेकिन तीसरा टर्म अपने दम पर नहीं। इस बार नरेंद्र मोदी इस बार मोदी सरकार के बदले एनडीए सरकार है। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि एनडीए की मुख्य सहयोगी पार्टियाँ TDP और जेडीयू deputy speaker पद की मांग कर सकती हैं, लेकिन Chandrababu naidu की तेलुगु देशम पार्टी ने कहा है कि उसे deputy speaker का पद हासिल करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इस बार बीजेपी ने ओम बिरला का नाम फिर से लोकसभा अध्यक्ष के लिए आगे किया तो विपक्ष से सहमति बनाने की कोशिश की। मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने बीजेपी से कहा कि वह लोकसभा अध्यक्ष के लिए ओम बिरला का समर्थन करेगी, लेकिन इसके बदले में उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को दिया जाए। बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं हुई तो कांग्रेस ने ओम बिरला के खिलाफ लोकसभा अध्यक्ष के लिए केरला से अपने सांसद कोडिकुनिल सुरेश को आगे कर दिया। हालाँकि ओम बिरला को ध्वनि मत से अध्यक्ष चुन लिया गया, लेकिन उपाध्यक्ष को लेकर अब भी रहस्य बना हुआ है। अतीत में लोकसभा उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को मिलता रहा है, जैसे मनमोहन सिंह की सरकार में बीजेपी के करिया मुंडे deputy speaker थे। एक निजी अखबार से बात करते हुए TDP के राष्ट्रीय प्रवक्ता काम कोमारेड्डी ने कहा, हमें स्पष्ट कर दिया है कि deputy speaker का पद नहीं चाहिए। बीजेपी ने हमसे इस पद के लिए संपर्क भी नहीं किया है। बीजेपी के साथ हमारी कोई बैठक नहीं हुई है और न ही बीजेपी ने यह पद हमें ऑफर किया है। TDP का यह बयान तब आया जब अटकलें लगाई जा रही थी कि 2014 में मोदी के पहले कार्यकाल में जिस तरह एआईएमडीएमके को deputy speaker पद दिया गया था, उसी तरह इस बार TDP को दिया जा सकता है। एनडीए के भीतर TDP का रुख को लेकर कहा जा रहा है कि वह सरकार में पदों को लेकर दिलचस्पी कम रख रही है। कहा जा रहा है कि TDP का पूरा ध्यान राज्य के लिए फंड पर है। TDP को मोदी मंत्रिमंडल में एक कैबिनेट मंत्री और एक राज्य मंत्री का पद मिला है। TDP के एक नेता ने कहा कि उसे केंद्र सरकार से विशेष आर्थिक पैकेज चाहिए और उसकी पूरी दिलचस्पी इसी में है। हालाँकि जेडीयू ने भी deputy speaker के पद को लेकर कुछ नहीं कहा। जेडीयू के एक नेता ने एक निजी अखबार से बात करते हुए कहा कि बीजेपी ने ऐसा कोई संकेत नहीं दिया है कि वह deputy speaker का पद हमें देगी। हालाँकि राज्यसभा में भी उपसभापति का पद जेडीयू के पास ही है। जेडीयू के हरिवंश राज्यसभा के उपसभापति हैं। ऐसे में जेडीयू के पास संसद के दोनों सदनों में उपाध्यक्ष की ज़िम्मेदारी मिले, इसकी संभावना कम ही दिखती है। कांग्रेस बुधवार सुबह तक कहती रही कि अगर बीजेपी deputy speaker का पद विपक्ष को देने के लिए तैयार है तो वह लोकसभा अध्यक्ष के लिए अपने उम्मीदवार का नामांकन वापस कर लेगी, लेकिन बीजेपी की तरफ़ से ऐसा कोई ऑफ़र नहीं आया। आज़ाद भारत के इतिहास में सत्रहवीं लोकसभा पहली लोकसभा थी जब deputy speaker का पद खाली रहा। संविधान का अनुच्छेद तिरानवे कहता है कि deputy speaker का चयन होना ही चाहिए। सदन के दोनों सदस्यों का चयन स्पीकर और deputy speaker के रूप में होना संविधान के अनुसार अनिवार्य है। संविधान के अनुच्छेद पंचानवे के अनुसार deputy speaker लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उनकी जिम्मेदारियों का निर्वहन करता है। उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा में इसे लेकर बहस हुई थी। तब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि स्पीकर का पद deputy speaker के पद से बड़ा होता है। ऐसे में उन्हें deputy speaker को संबोधित नहीं करना चाहिए, बल्कि राष्ट्रपति को संबोधित करना चाहिए। लेकिन ये तर्क दिया गया, चूँकि स्पीकर और deputy speaker का चयन सदन के सदस्य करते हैं, इसलिए इस पद की जवाबदेही सदस्यों के प्रति है। इसके साथ तय हुआ था कि अगर स्पीकर इस्तीफा देते हैं तो deputy speaker को संबोधित करेंगे, और अगर deputy speaker के इस्तीफे की स्थिति आती है तो वो स्पीकर को संबोधित किया जाएगा। अट्ठारहवीं लोकसभा के लिए ओम बिरला को स्पीकर पद के लिए दोबारा चुन लिया गया है, लेकिन deputy speaker पर अब भी संयम कायम है। सत्रहवीं लोकसभा में मोदी सरकार ने deputy speaker का पद खाली रखा था, जबकि सोलहवीं लोकसभा में यह पद एआईएमडीएमके के एम थम्बुरई को मिला था। इस बार बीजेपी ने अब तक deputy speaker के पद को लेकर चुप्पी साध रखी है। नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, लेकिन तीसरा टर्म अपने दम पर नहीं। इस बार नरेंद्र मोदी इस बार मोदी सरकार के बदले एनडीए सरकार है। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि एनडीए की मुख्य सहयोगी पार्टियाँ TDP और जेडीयू deputy speaker पद की मांग कर सकती हैं, लेकिन Chandrababu naidu की तेलुगु देशम पार्टी ने कहा है कि उसे deputy speaker का पद हासिल करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। इस बार बीजेपी ने ओम बिरला का नाम फिर से लोकसभा अध्यक्ष के लिए आगे किया तो विपक्ष से सहमति बनाने की कोशिश की। मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने बीजेपी से कहा कि वह लोकसभा अध्यक्ष के लिए ओम बिरला का समर्थन करेगी, लेकिन इसके बदले में उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को दिया जाए। बीजेपी इसके लिए तैयार नहीं हुई तो कांग्रेस ने ओम बिरला के खिलाफ लोकसभा अध्यक्ष के लिए केरला से अपने सांसद कोडिकुनिल सुरेश को आगे कर दिया। हालाँकि ओम बिरला को ध्वनि मत से अध्यक्ष चुन लिया गया, लेकिन उपाध्यक्ष को लेकर अब भी रहस्य बना हुआ है। अतीत में लोकसभा उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को मिलता रहा है, जैसे मनमोहन सिंह की सरकार में बीजेपी के करिया मुंडे deputy speaker थे। एक निजी अखबार से बात करते हुए TDP के राष्ट्रीय प्रवक्ता काम कोमारेड्डी ने कहा, हमें स्पष्ट कर दिया है कि deputy speaker का पद नहीं चाहिए। बीजेपी ने हमसे इस पद के लिए संपर्क भी नहीं किया है। बीजेपी के साथ हमारी कोई बैठक नहीं हुई है और न ही बीजेपी ने यह पद हमें ऑफर किया है। TDP का यह बयान तब आया जब अटकलें लगाई जा रही थी कि 2014 में मोदी के पहले कार्यकाल में जिस तरह एआईएमडीएमके को deputy speaker पद दिया गया था, उसी तरह इस बार TDP को दिया जा सकता है।
एनडीए के भीतर TDP का रुख को लेकर कहा जा रहा है कि वह सरकार में पदों को लेकर दिलचस्पी कम रख रही है। कहा जा रहा है कि TDP का पूरा ध्यान राज्य के लिए फंड पर है। TDP को मोदी मंत्रिमंडल में एक कैबिनेट मंत्री और एक राज्य मंत्री का पद मिला है। TDP के एक नेता ने कहा कि उसे केंद्र सरकार से विशेष आर्थिक पैकेज चाहिए और उसकी पूरी दिलचस्पी इसी में है। हालाँकि जेडीयू ने भी deputy speaker के पद को लेकर कुछ नहीं कहा। जेडीयू के एक नेता ने एक निजी अखबार से बात करते हुए कहा कि BJP ने ऐसा कोई संकेत नहीं दिया है कि वह deputy speaker का पद हमें देगी। हालाँकि राज्यसभा में भी उपसभापति का पद जेडीयू के पास ही है। जेडीयू के हरिवंश राज्यसभा के उपसभापति हैं। ऐसे में जेडीयू के पास संसद के दोनों सदनों में उपाध्यक्ष की ज़िम्मेदारी मिले, इसकी संभावना कम ही दिखती है। कांग्रेस बुधवार सुबह तक कहती रही कि अगर बीजेपी deputy speaker का पद विपक्ष को देने के लिए तैयार है तो वह लोकसभा अध्यक्ष के लिए अपने उम्मीदवार का नामांकन वापस कर लेगी, लेकिन बीजेपी की तरफ़ से ऐसा कोई ऑफ़र नहीं आया। आज़ाद भारत के इतिहास में सत्रहवीं लोकसभा पहली लोकसभा थी जब deputy speaker का पद खाली रहा। संविधान का अनुच्छेद तिरानवे कहता है कि deputy speaker का चयन होना ही चाहिए। सदन के दोनों सदस्यों का चयन स्पीकर और deputy speaker के रूप में होना संविधान के अनुसार अनिवार्य है। संविधान के अनुच्छेद पंचानवे के अनुसार deputy speaker लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उनकी जिम्मेदारियों का निर्वहन करता है। उन्नीस सौ उनचास में संविधान सभा में इसे लेकर बहस हुई थी। तब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि स्पीकर का पद deputy speaker के पद से बड़ा होता है। ऐसे में उन्हें deputy speaker को संबोधित नहीं करना चाहिए, बल्कि राष्ट्रपति को संबोधित करना चाहिए। लेकिन ये तर्क दिया गया, चूँकि स्पीकर और deputy speaker का चयन सदन के सदस्य करते हैं, इसलिए इस पद की जवाबदेही सदस्यों के प्रति है। इसके साथ तय हुआ था कि अगर स्पीकर इस्तीफा देते हैं तो deputy speaker को संबोधित करेंगे और अगर deputy speaker के इस्तीफे की स्थिति आती है तो वो स्पीकर को संबोधित किया जाएगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। देश और दुनिया की तमाम और यूपी और उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबरों के लिए न्यूज स्टेट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।